Lesson Plans. ये स्टूडेंट्स मुझे इस मॉड्यूल में लैंग्वेज डेवलपमेंट के Lesson Plans के बारे में बात करनी है। सबसे पहले हम देखेंगे कि what is lesson plan और what are its parts, कौन कौन से हैं, इनको हम ज़रा तफसील से देखेंगे। So lesson plans are essential components of effective teaching. ये बहुत ज़रूरी पार्ट होते हैं टीचिंग का और इसके बगैर आप समझ लें कि टीचिंग अधूरी रहती है। A lesson plan is detailed outline. ये तफसीली खाका होता है मुख्तलिफ़ इकदामात और सरगर्मियों का जो एक टीचर अपना जो लेसन वो पढ़ाना चाहता है, जो नफ्स मजमून या मवाद पढ़ाना चाहता है उसको वो उसके बारे में। और पर्पज़ ऑफ लेसन प्लान क्या होता है कि to provide a structure framework for the teacher to deliver content in a logical way. तो जो वो कंटेंट को पढ़ाना चाहता है वो उसके लिए एक फ्रेमवर्क है, यानी उसके लिमिटेशंस हैं, उसके दायरा कार हैं और बेसिक कंपोनेंट्स हैं जिनको इंटरेक्ट करके वो लेसन पढ़ाता है और किस तरह उसने एक मुनज़्ज़म और ऑर्गेनाइज तरीके से और लॉजिकल वे से वो लेसन पढ़ाना होता है। ये लेसन प्लान के इसमें एक खाका बना हुआ है, एक लेसन प्लान, आप इसकी तस्वीर में इसको आप देख सकते हैं, लेकिन मैं आपको तफसीलात के साथ नेक्स्ट दिखाऊंगा। तो जब भी कोई लेसन प्लान स्टार्ट किया जाता है उसके कंपोनेंट्स को हमें देखना ज़रूरी है। तो उसके मुख्तलिफ कंपोनेंट्स हैं जो स्टार्ट से एंड तक चलते हैं और उनको एक लेसन प्लान वो बनाते हैं। तो उसमें सबसे पहला है ऑब्जेक्टिव्स। ये ज़हन में रखें कि ऑब्जेक्टिव्स दो तरह से होते हैं, एक उमूमी मकासद यानी उमूमी ऑब्जेक्टिव्स और दूसरे खसूसी। उमूमी मकासद जो होते हैं वो उस पूरे सब्जेक्ट के बारे में होते हैं जो पढ़ाया जा रहा है, और खसूसी मकासद जो होते हैं वो उस कंटेंट या चैप्टर या यूनिट के बारे में होते हैं जो जो अंडर स्टडी होता है, जिसको टीचर पढ़ा रहा होता है। और उन ऑब्जेक्टिव्स को, इसको स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स भी कहते हैं। और ये जहन में रखें कि ये इसके पांच कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो हम इन ऑब्जेक्टिव्स को मेज़र कर सकते हैं। वो लफ्ज़ है स्मार्ट, तो specific, M measurable, A attainable, R relevant और टी टाइम बाउंड। तो ये पांच कैरेक्टरिस्टिक्स हैं सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव्स को मेज़र करने के। उसके बाद है इंस्ट्रक्शनल मटेरियल, तदरीसी रिसोर्सेज। इसमें एवी एड्स भी होती हैं, इसमें वर्कशीट्स हो सकती हैं, इसमें चार्ट्स हो सकते हैं या कुछ और चीज़ें जो भी जो भी आपका स्टडी आप करा करा रहे हैं, लेसन पढ़ा रहे हैं उसके बारे में, उसके कंटेंट के रेलेवेंट वो सारे रिसोर्सेज होंगे। टीचिंग स्ट्रेटजीज़, देखें स्ट्रेटजी क्या होती है, ये टीचिंग मेथड से डिफरेंट थोड़ी होती है। टीचिंग मेथड जो होता है परमानेंट होता है, जबकि टीचिंग स्ट्रेटजी होती है ये टाइम टू टाइम चेंज होती है। अब इसकी एक छोटी सी मिसाल आपको दे के मैं बता सकता हूँ कि देखें एक टीचर अगर क्लास में एंटर होता है, क्लास शोर कर रही है, तो एक तरीका ये है कि आप टीचर बहुत खुद शोर करके उनको चुप कराए। दूसरी स्ट्रेटजी ये हो सकती है कि वो खड़ा हो जाए और जो बच्चे उसको देखते जाएंगे वो खामोश होते जाएंगे। तो ये डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ हैं, टाइम टू टाइम आप यूज़ कर सकते हैं। असेसमेंट मेथड्स ये भी शामिल होते हैं, आपको अपने लेसन में बताना होता है कि असेसमेंट मेथड्स आप कौन से यूज़ करेंगे। और and evaluation of a lesson plan, और एंड पे आप पूरे लेसन की इवैल्यूएशन करेंगे, यानी जायज़ा बताएंगे। तो अब हम थोड़ी सी तफसील के साथ इन पे बात करते हैं। ऑब्जेक्टिव्स, इनके बारे में मैंने आपको अभी एक तो बताया कि ये अचीवेबल होते हैं। ऑब्जेक्टिव्स की एक दूसरी जो कैटेगरी है उसे हम कहते हैं ब्लूम टेक्सोनोमी। तो उसमें तीन डोमेन है, कॉग्निटिव, साइकोमोटर और अफेक्टिव। उन तीन डोमेन्स के लिहाज से भी हमने देखना होता है। और ये याद रखें जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो कंटेंट के रेलेवेंट होते हैं, जो पढ़ा रहे हैं उसके मुताबिक होने चाहिए। कंटेंट, कंटेंट क्या? नफ्स मजमून। The content of lesson plan reflects what teacher will teach in the lesson. जो टीचर टीचर वो क्लास में वो जो सब्जेक्ट का यूनिट पढ़ा रहा है वो उससे मुराद कंटेंट उसे कहेंगे। It should be organized in a logical way. तो ये लॉजिकल वे से इसको ऑर्गेनाइज करना चाहिए, यानी कैसे इसका आगाज़ किया जाए, कैसे इसको आगे बढ़ाया जाए, प्रोसीड किया जाए और कैसे इसका इख्तिताम किया जाए, और उसका सीक्वेंस भी होना चाहिए और लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स के रेलेवेंट होना चाहिए, उनको मैच कर रहा हो। और content should be appropriate to the level of students. ये भी एक अहम करैक्टरिस्टिक्स है कि जो आप कंटेंट पढ़ा रहे हैं वो स्टूडेंट्स के एज लेवल के मुताबिक होना चाहिए, उनके कॉग्निटिव लेवल यानी उनकी मेंटल एज के मुताबिक होना चाहिए। नेक्स्ट प्रोसीजर है कि procedures are steps that that teacher will take to the teach the content and achieve the objectives. तो वो तरीका कार है क्या अख्तियार करेगा, कैसे करेगा, यानी वो उसमें तकरीरी मेथड यूज़ करेगा या वो स्टूडेंट सेंटर्ड टीचिंग करेगा, एक्टिविटीज़ के ज़रिए बच्चों को इन्वॉल्व करके कैसे करेगा, ये पहले डिफाइन करना होगा। और they should be clearly outlined and organized in a logical sequence. तो पहले से ये ऑर्गेनाइज करके उसको Lesson Plans के अंदर रिटर्न होना चाहिए। और the procedure should include activities, exercises and assessment. तो यानी ये सारी चीज़ें कि असेसमेंट भी आपने कैसे करनी है और एक्टिविटीज़ और एक्सरसाइजेज आपने कैसे करानी है, ये सब आपको टीचर को बहुत क्लियर होना चाहिए और वो टाइमली यूज़ करे उनको। तो ये अगेन Lesson Plans का ये एक इंट्रोडक्शन है Lesson Plans का। फिर इसको आप मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आप कर सकते हैं इंट्रोडक्शन के, आप एक्टिविटीज़ के ज़रिए कर सकते हैं, आप क्वेश्चन आंसर्स के ज़रिए कर सकते हैं, आप कोई भी उसको पिछले लेसन से रिलेट करते हुए, पिछली कुछ इन्फॉर्मेशन के साथ रिलेट करते हुए आप उनको करते हैं। और फिर उसके बाद है नेक्स्ट आप उसकी डिमॉन्स्ट्रेशन है, टीचर आगे करेगा, यानी पढ़ाएगा वो कैसे उसको, अगर लैंग्वेज पढ़ा रहा है तो वो खुद पढ़ के मॉडल रीडिंग देगा और स्टूडेंट से पे करवाएगा, तो प्रैक्टिस है। फिर उसके बाद है कुछ ब्रेक हो सकती है बीच में, ठीक है। और फिर इंडिविजुअल असेसमेंट स्टूडेंट्स को ये ये चेक करने के लिए टीचर ये कहेगा, असेसमेंट यूज़ की स्किल्स कुछ यूज़ करेगा, क्वेश्चन करेगा या क्विज़ करेगा या कुछ और कि बच्चों ने सीखा है या स्टूडेंट्स ने सीखा है, किस हद तक सीखा है। और फिर उसके बाद नेक्स्ट आगे प्रोसीड करेगा और इसमें जो आगे फिर रिकवरी प्रोसीजर है, यानी रिकैपिचुलेट करना है और एम सी क्यूज़ पेपर के ज़रिए, तो फिर लेसन का क्लोज़र हो सकता है। तो लेसन का क्लोज़र भी ये है कि जो कुछ आपने पढ़ाया है आपने उसको लॉजिकल वे से क्लोज़ करना है किसी एक्टिविटी पर या किसी चीज़ पर, जिससे वो स्टूडेंट्स को वो लेसन याद रहे और उसको ख़ास तौर पर उसकी एक्टिविटीज़ को वो याद रहें। So material and resources, lesson plan में मटेरियल रिसोर्सेज भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये स्टूडेंट्स की लर्निंग को इंक्रीज़ कर सकते हैं, उनको परमानेंट बना सकते हैं। और ये मैंने आपको बताया कि ये लेसन में पहले डिफ़ाइन किए जाते हैं, क्या उसमें वाइट बोर्ड है, उसमें डस्टर है, उसमें चार्ट्स हैं, क्या है, ये रिसोर्सेज जो भी हैं या रियल थिंग्स हैं किस तरह, और उनको एक अप्रोप्रिएट लेवल पर उन स्टूडेंट्स को उनके लेसन के कॉन्टेक्स्ट में उसको वो सेलेक्ट भी करना चाहिए और यूज़ भी करना चाहिए। और material resources can include text books, worksheets, audio visual aids हैं एंड अदर टीचिंग एड्स। तो ये सारी चीज़ें उसके रिसोर्सेज में शामिल हैं। अब असेसमेंट इवैल्यूएशन ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि जब तक अगर आप असेसमेंट या इवैल्यूएशन नहीं करेंगे लेसन के एंड पर, आपको पता नहीं चलेगा कि आपने क्या किस तरह पढ़ाया स्टूडेंट्स को। तो how to how teacher will assess the learning outcomes of the students, so it should be aligned with the learning objective. जो आपके लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं उनके साथ इसकी मैच होना चाहिए, अलाइन होना चाहिए। और assessment of assessment and evaluation याद रखें, असेसमेंट जो है वो इसका मतलब तखमीना, और इवैल्यूएशन एक कॉम्प्रिहेंसिव टर्म है, इसका मतलब जायज़ा। इसमें ये टेस्ट है, क्विजेज हैं, होमवर्क एंड अदर असाइनमेंट्स है, ये सारी इसमें शामिल है। रिफ्लेक्शन एंड फीडबैक, ये भी जहन में रखें, रिफ्लेक्शन और फीडबैक भी इम्पॉर्टेंट पार्ट है लेसन का, कि आप स्टूडेंट्स को जो कुछ लर्न किया उस पर उनको रिफ्लेक्शन दें और फीडबैक दें। रिफ्लेक्ट करना यानी किस हद तक स्टूडेंट खुद भी अपनी लर्निंग पे रिफ्लेक्ट कर सकते हैं और टीचर उनको फीडबैक दे सकता है। और यानी वो लेसन को किस तरह करे, उसको रिफ्लेक्ट करे और identify areas of improvement. Teacher को ये पहले यानी आपके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं आपको बताते हैं कि कौन से एरियाज़ हैं जो आपने आइडेंटिफाई। फ़र्ज़ करें आप लैंग्वेज सिखा रहे हैं तो आप फ़र्ज़ करें सबसे पहले आप लिसनिंग सिखा रहे हैं, फिर नेक्स्ट अगर आप है आप स्पीकिंग सिखा रहे हैं, तो ये आप एरिया आपने आइडेंटिफाई कर लिया। अब आपने इस रेलेवेंस के साथ उसको फीडबैक भी देना है और किस तरह करना है।
और ये बहुत बड़ा इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है और स्टूडेंट्स को जो है वो उसके लर्निंग आउटकम्स को हासिल करने में बड़ा मुआवन होता है। तो ये एक लेसन प्लान का टेम्पलेट है जिसमें सारी एक्टिविटीज़ बताई गई हैं कि कैसे लेसन स्टार्ट करना है, कैसे आगे यानी ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, फिर उसको लेसन की स्टार्ट कैसे करना है, इंट्रोडक्शन कैसे देना है उसको, या उसमें एक्टिविटीज़ और जो है डिफरेंट वो कैसे करनी है, यूज़ करनी, टीचर क्या करेगा, स्टूडेंट्स को कौन सी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व किया गया है, कैसे किया गया है, वो सारी डिटेल इसमें दी हुई है। उसके बाद जब आप लेसन पढ़ा लेते हैं तो आपने कैसे उसकी उनकी असेसमेंट या वैल्यूएशन करनी है और किस तरह आपने उनको होमवर्क देना है। होमवर्क भी एक तख्लीकी चीज़ है जो बच्चों को आपको देना चाहिए। ये एक रवायती तौर पर नहीं होना चाहिए, बल्कि ये एक ऐसा होना चाहिए स्ट्रेटजी जिसमें स्टूडेंट्स सीखें, लर्न करें। तो ये था लेसन प्लान जो लैंग्वेज लर्निंग के हवाले से या लैंग्वेज टीचिंग के हवाले से टीचर को बनाना चाहिए और ये उसका स्किल है टीचर का।